Congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi ने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान अकोला में गुरुवार को दावा किया था कि हिंदुत्व विचारक विनायक दामोदर सावरकर ने अंग्रेजों की मदद की। जेल में रहने के दौरान उन्होंने डर के कारण माफीनामे पर दस्तखत किए और इस तरह महात्मा गांधी समेत कई भारतीय नेताओं को धोखा दिया। Rahul के इस बयान के बाद महाराष्ट्र के महाविकास अघाड़ी गठबंधन के अंदर से ही विरोध के सुर सुनाई देने लगे हैं। पूर्व मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray ने कहा है कि हमारी पार्टी सावरकर का सम्मान करती है, हम Rahul Gandhi की टिप्पणी से सहमत नहीं हैं। ठाकरे ने यह भी पूछा कि केंद्र सरकार ने हिंदुत्व विचारक सावरकर को अभी तक भारत रत्न क्यों नहीं दिया। Uddhav Thackeray ने कहा कि सावरकर, जिन्होंने स्वतंत्रता के लिए बलिदान दिया, आज उसी स्वतंत्रता की रक्षा करने की जरूरत है। सावरकर पर बयान देकर Rahul Gandhi ने Uddhav Thackeray की मुश्किलों को बढ़ा दिया है। ऐसा कहा जा रहा है कि Rahul Gandhi के बयान से Uddhav Thackeray और उनकी पार्टी काफी नाराज है, जिसके चलते एमवीए में फूट के आसार दिखाई दे रहे हैं। दूसरी तरफ मुंबई BJP के अध्यक्ष आशीष शेलार ने Uddhav Thackeray पर निशाना साधते हुए कहा है कि हमें हैरानी होती है कि Uddhav Thackeray ने इस मुद्दे पर इतना नरम रुख क्यों अपनाया है। शेलार का कहना है कि ऐसा करके Uddhav Thackeray अपनी खुद की विश्वसनीयता को समाप्त कर रहे हैं। आपको बता दें कि Rahul Gandhi ने गुरुवार को एक दस्तावेज दिखाते हुए उसे सावरकर का माफीनामा बताया। बता दें कि Rahul Gandhi ने कहा था कि सावरकर ने अपनी चिट्ठी में लिखा, सर मैं आपका नौकर रहना चाहता हूं। वहीं इस मामले को लेकर वीर सावरकर के पोते ने Rahul Gandhi के खिलाफ शिकायत दर्ज करा दी है। Ranjit Savarkar ने कहा कि Congress वोट बैंक की राजनीति करने की कोशिश कर रही है और वीर सावरकर का अपमान करने के लिए उसी एजेंडे का उपयोग करती है।